अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, तो हम इस वीडियो में wahid jama के बारे में जानेंगे। जिस तरह से सिंगुलर और प्लूरल होता है, जिस तरह से एक वचन और बहुवचन होता है हिंदी में, उसी तरह से उर्दू में भी आपका वाहिद और जमा होता है, ठीक है। तो वाहिद जब किसी चीज़ की तादाद एक हो, या कोई भी चीज़ हो, चाहे वो आदमी ही क्यों ना हो, कोई जानवर ही क्यों ना हो, कोई वस्तु ही क्यों ना हो, कोई चीज़ ही क्यों ना हो, उसकी तादाद अगर एक है तो वो आपको वाहिद कहलाएगा, ठीक है। उसी तरह से जब किसी चीज़ की या जब किसी आदमी की तादाद <coughs> जब किसी आदमी की तादाद एक से ज़्यादा हो जाएगा तो वो जमा कहलाएगा। तो जब किसी चीज़ की तादाद एक हो तो उसको वाहिद कहेंगे, और जब किसी चीज़ की तादाद एक से ज़्यादा हो तो उसको जमा कहेंगे, ठीक है। अब देखिए, वाहिद से जमा बनाते वक्त लफ्ज़ की शक्ल बदल जाती है। जाहिर सी बात है, अगर हम वाहिद से जमा बनाएंगे तो जो लफ्ज़ है उसकी शक्ल बदलेगी ही बदलेगी, है कि नहीं। जिस तरह से हम सिंगुलर से प्लूरल बनाते हैं तो उसका जो वर्ड होता है वो डिफरेंस हो जाता है, है ना, वर्ड में डिफरेंस आ जाता है। जैसे कि हम कहेंगे बॉय तो सिंगुलर में, और बॉयज़ कहेंगे तो प्लूरल में आ जाएगा। गर्ल कहेंगे तो सिंगुलर में और गर्ल्स कहेंगे तो प्लूरल में आ जाएगा। तो दोनों में डिफरेंस हो गया, यानी कि उसकी शक्ल बदल गई, उसका जो शक्ल बदल गया, ठीक है। उसी तरह से उर्दू में भी होता है, जब हम वाहिद से जमा बनाएंगे तो उसका शक्ल जो है, उसका शक्ल रंग रूप बदल जाएगा, ठीक है। जैसे कि हमने कहा घोड़ा, तो घोड़ा अभी सिंगुलर में, मतलब घोड़ा अभी जमा है, सॉरी घोड़ा अभी वाहिद है, उसका जब हम जमा बनाएंगे तो हो जाएगा घोड़े। क्या हो जाएगा? घोड़े। तो घोड़ा का जमा हो गया घोड़े। तो देखिए लफ्ज में भी फर्क आया है ना, यहाँ पे घोड़ा यानी कि अलिफ था, इसकी शक्ल बदल के यहाँ पे या आ गया, तो घोड़ा का घोड़े, है ना, लड़का का लड़के, किताब का किताबें। तो ये हो गया आपका वाहिद से जमा बनाते वक्त शक्ल जो बदल जाता है उसका आपको बहुत ज़्यादा ख्याल रखना पड़ेगा कि वाहिद कौन सा होता है और जमा कौन सा। अगर शक्ल याद रहेगा तो आप वाहिद और जमा को पहचान सकते हैं, क्योंकि आपको क्वेश्चन में जमा दे के भी पूछ सकता है कि नीचे दिए गए उसको जो है वाहिद बनाने के लिए, या फिर कोई लफ्ज़ दे देगा उसका बोलेगा इसका वाहिद क्या कौन सा होगा। तो आपको वाहिद और जमा जो है ना समझना भी पड़ेगा कि वाहिद किस शक्ल में होगा और जमा किस शक्ल में होगा, ठीक है। और वाहिद से जमा बनाते वक्त शक्ल भी बदल जाती है, है ना। जब वाहिद से जमा बनाते हैं तो जुमले की शक्ल भी बदलती है। जुमला को अगर जो जुमला होता है जिसको हम कहते हैं सेंटेंस, तो सेंटेंस में भी अगर सिंगुलर प्लूरल की बात आए तो सेंटेंस भी बदल जाता है। सिंगुलर में कुछ और सेंटेंस होता है, जैसे ही इज अ बॉय, उसी तरह से कहेंगे क्या, दे आर बॉयज, तो दोनों में शक्ल बदल गया। He is a boy only one था, दे आर बॉयज तो एक से ज़्यादा हो गया, तो दे आ गया और आर आ गया। उसी तरह से जैसे कि लड़का खेल रहा है तो यहाँ पे लड़का की जगह क्या आ जाएगा, लड़के, खेल रहा था तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, रहे, तो लड़के खेल रहे हैं, लड़का खेल रहा है, लड़के खेल रहे हैं, है ना। उसी तरह से मैं पढ़ रहा हूँ और हम लोग पढ़ रहे हैं, तो दोनों में फ़र्क आ गया, दोनों बदल गया, है कि नहीं? जुमला भी बदल जाता, जिस तरह से लफ्ज़ की शक्ल बदल जाती है उसी तरह से जुमले की शक्ल भी बदल जाती है। किसके थ्रू से? wahid jama बनाते वक्त, ठीक है। जब हम वाहिद से जमा बनाएंगे तो लफ्ज़ की, अगर लफ्ज़ की wahid jama बना रहे हैं तो लफ्ज़ की भी शक्ल बदल जाएगी, और अगर हम जुमले की wahid jama बना रहे हैं तो जुमले की शक्ल भी बदल जाएगी, ठीक है। अब देखिए फ़ारसी कायदे के मुताबिक ये अल्फाज जो होते हैं, जिस तरह से हम कहते हैं वाहिद से जमा बनाते वक्त, तो ये फ़ारसी कायदे के मुताबिक जैसे ख़याल है, सवाल है, एहसास है, जवाब है, तजर्बा है, तो ये हो गया फ़ारसी कायदे के मुताबिक, है ना। तो ख़याल का जमा ख़यालात होता है, सवाल का जमा सवालात होता है, एहसास का जमा एहसासात होता है, और जवाब का जमा जवाबात होता है, तजर्बा का जमा तजर्बात होता है। ये हो गया फ़ारसी कायदे के मुताबिक। फ़ारसी कायदे के मुताबिक हमारा जो वाहिद से जमा हो जाएगा ये हो जाएगा। उसी तरह से अरबी, उसी तरह से होता है अरबी कायदे के मुताबिक। तो अरबी कायदे के मुताबिक जो होगा वो होगा किस्म, किस्म का हो जाएगा अक़साम, शेर का हो जाएगा अशआर, हाकिम का हुक्काम, शायर का शुअरा। इसी तरह से होता है रसाला का रसाइल, है कि नहीं। तो अगर वीडियो समझ में आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और प्लेलिस्ट में जाके हमारे उर्दू के वीडियो और इंग्लिश का जो भी ग्रामर होता है, स्पोकन के वीडियो जाके आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, ठीक है। और इसी तरह के वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन आपको आता रहे। अब अमीर का जो जमा होता है उमरा होता है, जाहिल का जमा जोहला होता है। तो ये हो गया अरबी कायदे के मुताबिक, यानी फ़ारसी कायदे के मुताबिक ख़यालात, सवालात, एहसासात, जवाबात, तजर्बात। और अरबी कायदे के मुताबिक जो होता है उसमें बहुत कुछ बदल जाता है। जैसे किस्म है तो किस्म का अक़साम हो गया, शेर है तो शेर का अशआर हो गया, हाकिम है तो हाकिम का यहाँ पे हुक्काम हो गया, है कि नहीं। शायर है तो शोरा, रसाला है तो रसाइल, अमीर है तो उमरा, और जाहिल है तो जुहला, ज़रिया है तो ज़राए। तो बहुत ज़्यादा फ़र्क हो जाता है जब हम अरबी कायदे के मुताबिक वाहिद से जमा बनाते हैं तो, ठीक है। उसी तरह से गरीब का गुरबा है। तो ये था हमारा वाहिद से जमा का, ठीक है। इससे पहले हमने पढ़ा था सिफत के बारे में और इससे भी पहले पढ़ा था इस्म और ज़मीर के बारे में। अगर आप लोग ये वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके ज़मीर का, इस्म का और सिफत का वीडियो देख सकते हैं, ताकि आपको पूरा का पूरा समझ में आ जाए कि सिफत क्या होता है, इस्म क्या होता है और ज़मीर क्या होता है, ठीक है। और ये जो हमारा पांचवा क्लास है ये है आपका वाहिद से जमा। तो वाहिद से जमा इसी तरह से बनाया जाएगा। और नेक्स्ट वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.